यह सीद अप कंडेंसर में गया कौन सा कंडेंसर जो मैंने अभी आपको दिखाया थो ड्राइंग में यह कंडेंसर जैसा कि यह इनलेट हुआ यह क्या बीस में से स्टोरी सुना रहा है शुरू से शुरू करते है छोटे तूसर अटगर देवियों और सजनों कुसी की पेटी बान लीजिए आसम बिगडने वाला है वेलकम है आप सभी का मेरे यूटिव चैनल आप इसी डिपेटिप्स में आज मैं जो टॉपिक कवर करने वाला हूँ वह वह वाटर कुल्ड एसी के बारे में कि इसके अनर गैस कैसे सर्कुलेट होती है पानी कैसे सर्कुलेट होता है और इसके अनर आउटडर होता है या न बढ़े जुरूर देखते हैं लेकिन हमें पता चल जाता है कि आप कितने लोग हमारी वीडियो देख रहे हैं और कितने लोगों है ने सब्सक्राइब किया है तो यहां आप देख सकते हैं । जो subscriber है वो 3% वीडियो वाच करते हैं जो नौट सब्सक्राइबर याने आप लोग आते हैं वीडियो देखकर चलियाते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरी के नए नए अपडेट आप तक पहुंच सेके तो पहुंहक्त को सक्षणी में पर औरकिए और ऑफ यहां पर त्वारा गश्गें बिनले एक पर्सक्राइब यह चोटा सा में पानले दिए इलेक्रिक केेब्लिंग रहती है अब यह सब तो ए pelo कुल मिहें हैं और वाटर कुल में हूँ मिहें रहता लेकिन हम test करेंगे यहां यहां पर एक कंडेंसर के पीछे में यहां वैसा कुछ नहीज रहता है वह मैं दिकता है नहीं की कज साथे करें करेंगे यहां अगर आप देख पाएंगे तो यहां पर जो है पाणी की पैप्लाइन लगी रहती है जो की कुल पूलिंग टावर से आता है यह पानी का सर्कूलेशन में अभी इस टॉपिक इस वीडियो में नहीं एक्सलेंट करने वाला क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और जो सिफ बेसिक में नॉलिज आपको देना चाहता हूं के अंदर पानी की दो लाइन रहती है एक इन और्हात सिफिति लंग पर जाएगी आपकास्वेंच, आपको की सरेफियों का रपामा दो टावर सामा घ्लिंग नॉलिज शप्ान मठैं तो आप ये ड्रोइंग में देखेंगे कि यहां से जो हें गैसелिट आ रही है और यहां पर अंदर में जो है Кोपर की लाइन रहती है यह इसी तरह पूरी राउन में तो यहां C1ूए में से यहसे डिस्चार्ड लाइन हमारा लगा यह कंपनी के तो जोइन हए आता है इसके निए आती है और यहां पे सर्कूलेट होती है अदर पिर इसके बाद गैस आउटलेट से लिक्विट फॉर्म में यह बाहर निकल लाती है यह हो गया एक पर अब दूसा पार्ट यहां पर एक पानी की मोटर रहती है और एक कुलिंग टावर बड़ा सा बना रहता है और इसको जो है इनलेट में देती है वह इनलेट में पानी जाने के बाद कॉपर के आजू-बाजू-इंड गुर्ध यो है पानी घूमता है जो की हाई डिश्चार्ज को लिक्विट फॉर्म में कर देता है प्रेशर डाउन कर देता है और दूसरे साइट से पानी निकल के वापस कुलिंग डाउर में चले जाता है तो इतना तो आप समझ गए होगे अब हम आगे बढ़ते हैं अब मैं आपको पूरी इसकी जो गैस सर्कुलेट होता है वो एक ड्र दिश्चार्ज निकलता है तो यहां से डिश्चार्ज बाहर निकला और यहां से सर्कुलेट होते हुए यह हाई प्रेशर में डिश्चार्ज निकल रहा है और यहां से सर्कुलेट होते हुए यह सीड़ अप कंडेंसर में गया कौन सा कंडेंसर जो मैंने अभी आपको देखेंगे तो इसके आगे में एक लगा रहता है ड्राइर जो कि लिक्वीड में जो आप देखेंगे कि इसमें फेस बन जाता है या कुछ अगर कच्रा हो गए रहा है तो इसके अंदर लगा रहता है अगर आपको इसके बारे में और जानकारी चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंड में बता है मैं एक ड्रायर को पूरा कट करके आपको तो दिखा रहा है कि पीछे से गैस आई और आगे चली गई बाहर निकलने के बाद भी यह गैस लिक्वीड फॉर्म में ही रहती है अब इसके बाद जो है गैस सर्कुलेट होके इस वाल पर गई अब यह वाल क्या है यहां पे देखिए एक एकस्पेंशन वाल लिखा हुआ है यह हैं एकस्पेंशन वाल का काम है कि लिक्वीड या हाई प्रिशर को लो प्रिशर में कनवर्ट करना अब यह लिक्वीड फॉर्म गैस यहां से आई तो इसके यह कुछ जो है इस तरीके का दिखता है यहां आप देख सकते हैं यहां से एक तरफ से गैस आई और दूज तो यह जो है एक साइड से गैस आई और यह उतना ओल फोल देता है ज्यादा इसको अन्दर ज्यादा हीटिन स्यादर की करना दो यह ज्यादा खोल लेता है अगर कूलिंग मेंडल हो गई तो यह इसे बंद न्ज कर देता क्राइब क्रबद कर रहा है ने सब्सक्षelas को तो गयर अलग अलग पार्ट में तीन चार कोई यहां धिक वापिस नीचे की तरफ जारी है अब ये जारी हमारे सक कॉंप्रेसर के स्क्षन के तरफ तो इंद करते हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको इस वीडियो में कोई डाउट है तो हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं और आपको उन्से टॉपिक पर वीडियो देखने चाहते हैं वो भी हमें ज़रूर बताएं साथ ही हमारे वीडियो लिस्ट जाकर चेक करें यहां पर काफी सारी हमने वीडियो बना के रख्लारी टिप्स और ट्रिक्स हैं तो आप जो जाके विजिट करें और अगर हमारा चैनल आपको पसंद आये दो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ठेंक यू